Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे 40 jharkhand gk का पार्ट फाइव। इससे पहले पार्ट फोर तक अपलोड हो चुका है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और ये वीडियो आने वाला जेएसएससी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें करंट अफेयर्स भी शामिल है और ये पूरी तरह जेएसएससी के सिलेबस पर आधारित है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, झारखंड में त्रिकुट चोटी कहाँ स्थित है? तो झारखंड में त्रिकुट चोटी कहाँ है? तो देवघर में है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी देवघर। और यहीं से मयूराक्षी नदी निकलती है, यहीं से मयूराक्षी नदी निकलती है। और मयूराक्षी नदी झारखंड की एकमात्र नौगम्य नदी है, यानी कि नौका चलाने के लिए उपयुक्त नदी है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया प्रथम विद्रोह था। तो झारखंड राज्य में अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया प्रथम विद्रोह था ढाल विद्रोह। सही आंसर होगा ऑप्शन बी ढाल विद्रोह, जो कि जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में लड़ा गया था। कब से कब तक? तो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी तक। अगला प्रश्न है, सफाहोड़ आंदोलन को किसने नेतृत्व प्रदान किया? सफाहोड़ आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया था लाल हेम्ब्रम ने। इन्हें लाल बाबा के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न भी पूछता है कि लाल बाबा किनका उपनाम है? तो लाल हेम्ब्रम का उपनाम है। और सफाहोड़ का अर्थ क्या होता है? तो सफाहोड़ का अर्थ होता है सिंगा बोंगा के प्रति समर्पण, सिंगा बोंगा के प्रति समर्पण। और यह आंदोलन कब हुआ था? तो यह आंदोलन हुआ था अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। अगला प्रश्न है, मुंडाओं के ग्राम पंचायत को क्या कहा जाता है? तो मुंडाओं के ग्राम पंचायत को हातू कहा जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। और पंचायत स्थल को अखड़ा कहा जाता है, अखड़ा या अखरा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में निवास करने वाली जनजातियों में तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? तो तीसरी, झारखंड की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन है? तो मुंडा है। पहले नंबर पे कौन है? तो संथाल है। दूसरे नंबर पे उरांव है, तीसरे नंबर पे मुंडा और चौथे नंबर पे हो जनजाति है। अगला प्रश्न है, आदिवा ब्रांड किससे संबंधित है? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। आदिवा ब्रांड आदिवासी आभूषण के निर्माण से संबंधित है। सही आंसर होगा option B. Jharkhand state livelihood promotion society कार्यालय हेहल में कार्यपालक पदाधिकारी नैन्सी सहाय ने ब्रांड अदिवा की शुरुआत की। राज्य की आदिवासियों की गहनों को विशिष्ट पहचान दिलाने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस जनजाति में युवा गृह जैसी संस्था नहीं पाई जाती है? तो किस जनजाति में नहीं पाया जाता है? ऑप्शन सी खरवार जनजाति में। और एक प्रश्न पूछा जाता है कि बिरहोर जनजाति का युवा गृह को क्या कहा जाता है? तो टांडा कहा जाता है, टांडा या टांडा कहा जाता है। बाकी कोरा हो और मुंडा, इन सबका युवा गृह को क्या कहा जाता है? गीती औरा कहा जाता है।
अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किस जनजाति में ये प्रश्न रिपीट हो गया है। अगला प्रश्न है, जादो पाटिया का संबंध है। तो जादो पाटिया का संबंध किससे है? चित्रकारी से। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चित्रकारी। और ये चित्रकारी संथाल जनजाति में प्रचलित है। और इस चित्र की रचना करने वाले को क्या कहा जाता है? जादो कहा जाता है। इस चित्र की रचना करने वाले को जादो कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में सत्रहवां जन कवि मुकुट बिहारी सर्वोच्च सम्मान से किसे नवाजा गया है? तो ये नवाजा गया है जनसीता केरकेट्टा को। आदिवासी युवा कवित्री जनसीता केरकेट्टा को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में सत्रहवां जनकवि मुकुट बिहारी सर्वोच्च सम्मान दिया गया है। अगला प्रश्न है, झारखंड की किस एक भाषा में वैष्णव भक्ति का चित्रण मिलता है? तो किस भाषा में वैष्णव भक्ति का चित्रण मिलता है? पंचपरगनिया भाषा में। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। यह भाषा पंचपरगना क्षेत्र में बोली जाती है। यह पंचपरगना क्षेत्र किसको कहा जाता है? तो ये तमाड़, बुंडू, राहे, सोनाहातू और सिल्ली, इन पांच क्षेत्रों को पंचपरगना क्षेत्र कहा जाता है और यहीं पर यह भाषा बोली जाती है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किसे संथाली साहित्य का भारतेंदु के नाम से जाना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। संथाली साहित्य का भारतेंदु के नाम से जाना जाता है डोमन साहू समीर को। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, डोमन साहू समीर। और इनकी प्रमुख रचना है संताली प्रवेशिका। संताली प्रवेशिका इनकी प्रमुख रचना है, ये प्रश्न भी पूछा गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी का उद्गम झारखंड में है तथा इसका अपवाह मुख्यतः बिहार है? तो सही आंसर क्या होगा? ये नदी है फल्गु नदी, जो कि झारखंड में इसका उद्गम है, लेकिन इसका अपवाह मुख्यतः बिहार में है। फल्गु नदी के बारे में जान लेते हैं। फल्गु नदी का उपनाम अंतःसलीला है। अंतःसलीला है, आप पढ़े होंगे। और ये नदी क्यों विख्यात है? तो ये नदी पितृपक्ष के समय स्नान एवं पिंडदान हेतु प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, राजमहल क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? बहुत बार प्रश्न का करा चुके हैं और ये प्रश्न पूछा भी गया है पहले। तो राजकाली मैंने इसका ट्रिक बताया था, राजमहल क्षेत्र में काली मिट्टी और दामोदर घाटी में लाल मिट्टी, दामोदर लाल, उसके लिए मैंने ट्रिक बताया था दामोदर लाल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? काली मिट्टी। दक्षिण अफ्रीका में होने वाले जूनियर महिला वर्ल्ड कप हॉकी चैंपियनशिप के लिए झारखंड से किनका चयन हुआ है? तो दक्षिण अफ्रीका में जो वर्ल्ड कप महिला जूनियर वर्ल्ड कप होने वाला था दिसंबर 2021 में, उसे अब आगे बढ़ा दिया गया है कोविड नाइन्टीन के चलते, कोविड के चलते। तो इनमें इन सभी का चयन हुआ था। सही आंसर क्या हुआ? सलीमा टेट्टे, संगीता कुमारी और ब्यूटी डुंगडुंग, इन सभी का चयन हुआ था। और सलीमा टेटे का चयन ओलंपिक के लिए भी हुआ था, टोक्यो ओलंपिक के लिए।
बाल पहाड़ी जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थापित की गई है? बाल पहाड़ी जल विद्युत परियोजना कहाँ है? तो ये गिरिडीह जिला में है। और किस नदी पर स्थित है? तो ये बराकर नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य के किस जिले के सभी विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित है? ये प्रश्न जेएसएससी में पूछा जा चुका है। गुमला और लोहरदगा ये दो ऐसे जिले हैं जिनके सभी विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड सरकार के प्रथम संसदीय कार्य मंत्री कौन थे? तो झारखंड सरकार के प्रथम संसदीय कार्य मंत्री कौन थे? रामचंद्र केसरी। और वर्तमान में कौन क्या है, इसके लिए हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। अगला प्रश्न है, ग्राम सभा को निम्न में से किसकी संज्ञा दी जाती है? तो ग्राम सभा को सुरक्षा प्रहरी की संज्ञा दी जाती है। क्यों ये संज्ञा दी जाती है? क्योंकि ग्राम सभा द्वारा ग्राम पंचायत के कार्यों की निगरानी की जाती है, इसलिए इसे सुरक्षा प्रहरी की संज्ञा दी जाती है। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा का जन्म खूंटी जिले के किस गांव में हुआ था? जेएसएससी के किसी भी एग्जाम में बिरसा मुंडा से एक, दो या तीन प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं और इस पर अलग से मैंने वीडियो भी बनाया है, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इनका जन्म हुआ था उलीहातू खूंटी में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान हजारीबाग जिले के किस स्थान पर है? पहला प्रश्न तो पूछेगा भारतीय कृषि अनु, अनुसंधान संस्थान किस जिले में है? तो ये हजारीबाग जिले में है। और ये हजारीबाग के कहाँ है? तो ये बरही में है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बरही में है, हजारीबाग के बरही में है। इसके अलावा भी हजारीबाग में और से अनुसंधान है, जैसे कि चावल अनुसंधान केंद्र है। इसके अलावा मृदा शोध एवं अनुसंधान है। मृदा शोध अनुसंधान भी कहाँ है? तो ये भी हजारीबाग में है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जलप्रपात चतरा जिले में स्थित है? सही आंसर होगा चतरा जिले में डुमेर सुमेर जलप्रपात है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए डुमेर सुमेर। बूढ़ा घाघ कहाँ है? तो ये लातेहार में है, जो कि झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। जोन्हा और गौतम धारा ये दोनों एक ही नाम है। ये जलप्रपात रांची में है। निम्न में से कौन सा जलप्रपात, ये क्वेश्चन भी रिपीट हो गया है, 142 करोड़ रुपए की लागत से भगवान बिरसा मुंडा स्मृति पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये भगवान बिरसा मुंडा स्मृति पार्क जो है ये स्थापित हो चुका है कहाँ? रांची में। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए रांची। पुराने जेल परिसर में बनाए गए भग, भगवान बिरसा मुंडा स्मृति पार्क सह संग्रहालय का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने 15 नवंबर 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया था। इसकी कुल लागत कितना है? तो 142 करोड़ रुपया है, जिसमें झारखंड सरकार ने 117 करोड़ खर्च किए हैं और बाकी 25 करोड़ को भारत सरकार ने सहायता प्रदान की है।
अगला प्रश्न है, विश्व के सभी महाद्वीपों की सर्वोच्च चोटी का आरोहण करने वाली प्रथम महिला का नाम क्या है? यह है झारखंड की प्रेमलता अग्रवाल। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, प्रेमलता अग्रवाल। इनको 2013 में पद्मश्री मिला है और 2017 में तेंजिंग नोर्गे अवार्ड मिला है। ये प्रश्न पूछा था, पद्मश्री कब प्राप्त हुआ है, हो सकता है इस बार तेंजिंग नोर्गे अवार्ड वाला क्वेश्चन पूछेगा। अगला प्रश्न है, भारत का पीट्सबर्ग किसे कहा जाता है? भारत का पीट्सबर्ग कहा जाता है जमशेदपुर को। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जमशेदपुर को इस्पात नगरी भी कहा जाता है और कारखानों का शहर भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मोहन आहूजा इंडोर स्टेडियम राज्य के किस शहर में अवस्थित है? तो मोहन आहूजा इंडोर स्टेडियम कहाँ है? तो ये जमशेदपुर में है। सही आंसर होगा option A, option B Jamshedpur में। बोकारो में कौन सा स्टेडियम है? मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम। ये जेपीएससी 2016 में पूछा गया था। दुमका में क्या है? दुमका में भी इंडोर स्टेडियम है। रांची में तो बहुत सारे स्टेडियम है, जयपाल सिंह मुंडा है, J S C A cricket stadium है, शताब्दी स्टेडियम है। अगला प्रश्न है, दीपसेन गुप्ता का संबंध किस खेल से है? यह प्रश्न बहुत बार झारखंड में पूछा जा चुका है। दीपसेन गुप्ता का संबंध तीरंदाजी से है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, सखाराम गणेश देवस्कर की प्रसिद्ध पुस्तक देसोर कथा किस भाषा में लिखी गई है? पहला तो प्रश्न पूछता है कि देसोर कथा किसकी द्वारा लिखी गई पुस्तक है, तो ये सखाराम गणेश देवस्कर की के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और ये किस भाषा में लिखा गया है? तो ये बंगला भाषा में लिखा गया है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी बंगला। इनकी और एक प्रमुख पुस्तक है पुस्तक है तिलकेर मुकदमा। तिलकेर मुकदमा इनकी और एक प्रमुख पुस्तक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड धाम झारखंड के किस जिले में है? तो झारखंड धाम कहाँ है? तो ये गिरिडीह जिले में है। सही आंसर होगा, ये प्रश्न भी पूछा गया है। तो झारखंड धाम कहाँ है? ये गिरिडीह जिले में है। इसके अलावा गिरिडीह में और क्या क्या है? तो पारसनाथ की चोटी है, मधुबन का जैन मंदिर है। और एक प्रश्न पूछा गया है इससे, उसरी फॉल कहाँ है? तो उसरी फॉल भी गिरिडीह में है। सही आंसर होगा उसरी फॉल कहाँ है? तो गिरिडीह में है। ललित मोहन राय एक खाली स्थान है, तो ललित मोहन राय कौन है? एक चित्रकार है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए चित्रकार। अगला प्रश्न है, मुंडा जनजाति अपनी भाषा को क्या कहते हैं? तो मुंडा जनजाति अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन डी होड़ो जगर। मुंडा जनजाति स्वयं को हेड़को, हेड़को या होड़को कहते हैं या हेरोको कहते हैं, और अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होड़ो जगर कहते हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उलगुलान एक क्रांति फिल्म को रिलीज किया है? इस फिल्म को 15 नवंबर को रिलीज किया है कौन? मध्य प्रदेश।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इस फिल्म को रिलीज किया है। कौन? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। अगला प्रश्न है, मुकुंद नायक किस नृत्य शैली के लिए लोकप्रिय है? मुकुंद नायक नाम भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह मर्दानी झूमर शैली के नृत्य के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। मुकुंद नायक को prince of Chota Nagpur state भी कहा जाता है और इन्हें 2016 ईस्वी में 2016 ईस्वी में पद्मश्री मिला है। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला? तो लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरासी। अगला प्रश्न है, समाज सेवा क्षेत्र में योगदान के लिए निम्न में से किसे पद्मश्री से सम्मानित किया गया? आजकल जैसे इससे एक प्रश्न जरूर पूछता है। तो समाज सेवा के क्षेत्र में किसे मिला है? अशोक भगत को। कब मिला था? 2015 ईस्वी में। बाकी को भी मिला है। रामदयाल मुंडा को कला के क्षेत्र में मिला है 2010 ईस्वी में। उसके बाद है शैलोश शैलेश कुमार बंदोपाध्याय, इनको 2010 में क्या मिला है? पद्म भूषण मिला है। याद रखिएगा, शैलेश कुमार बंदोपाध्याय को पद्म भूषण मिला है, इसलिए यह नाम बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा 2018 में महेंद्र सिंह धोनी को भी पद्म भूषण मिला है। गोपाल प्रसाद दुबे, इनको 2012 में पद्मश्री मिला है कला के क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, ततलोई गर्म पानी का झरना कहाँ स्थित है? तो ततलोई गर्म पानी का झरना कहाँ है? दुमका में है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी दुमका में। इसके अलावा भी दुमका में बहुत सारे गर्म जलकुंड है, जैसे कि रानी बहल है, झुमका है, तपात पानी है और झरिया पानी, ये सभी दुमका में है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया गया था? तो आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन किया गया था 1915 ईस्वी में और इसी पंद्रह उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में छोटा नागपुर उन्नति समाज की भी स्थापना हुई थी और उसी समय इस पत्रिका का प्रकाशन हुआ था। अगला प्रश्न है, अभ्रक की खानें अधिकतर निम्न जिले में पाई जाती है। देखिए, अभ्रक की खानें सबसे ज़्यादा तो कोडरमा में पाई जाती हैं, इसके अलावा ये गिरिडीह में भी पाया जाता है। तो सही आंसर क्या होगा? दोनों। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ये सीरीज आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं ये भी ज़रूर बताएं। और वीडियो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.